Colourful vegetables के साथ देते हैं आज एक विदेशी रेसिपी को देसी रेसिपी का तड़का। बनाने में इतना ज़्यादा आसान, कोई भी पार्टीज ओकेशन की जान बन सकती है। और एक बार अगर खा लिया बार बार बना के खाओगे, जो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और इजी बनाना। तो चलिए let's start. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए आज बनाते हैं palak rice with creamy sauce and veggies एक अलग अंदाज में। तो इसके लिए हम पैन ले लेंगे और दो चम्मच बटर ले लेंगे। जैसे ही बटर मेल्ट हो जाए हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच के करीब कटे हुए लहसुन और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और कटे हुए हरी मिर्च। आपको चॉप करके ही डालना है ताकि वो टेक्सचर आए और इसे सौटे करेंगे हाई फ्लेम पर जब तक कि अच्छी खुशबू ना आने लगे और इसका कच्चापन निकल ना जाए। फिर हम इसमें डालेंगे Vegetables. जैसे मैंने यहाँ मशरूम्स डाले हैं, आप आपकी पसंद के कोई भी Vegetables डाल सकते हैं, जो नहीं पसंद उसे स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसमें बेबी कॉर्न्स ऐड कर रही हूँ। याद ये रखना है कि मैंने कोई भी Vegetables बॉईल नहीं करी है, डायरेक्टली मैं वेजिटेबल को सौटे कर रही हूँ। अब इसमें डाल दिए हैं मैंने red, yellow and green capsicum और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल दिए हैं मैंने ब्रोकली, आप इसमें पनीर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा नमक और चिली फ्लेक्स डाल के दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसे सौटे कर लेंगे। याद ये रखना है हमें Vegetables को ओवर कुक नहीं करना है, इसका क्रंचीनेस बरकरार रहना चाहिए। तो यहाँ तीन मिनट हो चुके हैं, परफेक्टली डन है। तो चलिए मैं Vegetables को एक अलग बोल में निकाल लेती हूँ और सेम उसी पैन में हम फिर से ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच के करीब बटर और हम एक सॉस रेडी करेंगे। जैसे बटर मेल्ट हो जाए हम दो चम्मच के करीब मैदा ऐड कर लेंगे। मैदे के बदले आप ओट्स पाउडर भी ऐड कर सकते हैं या गेहूं का आटा भी ऐड कर सकते हैं। मैदे का कच्चापन जाने तक आपको इसको अच्छी तरह से पकाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है सॉस बनाने का। ये देखिए सारा बटर फिर से रिलीज हो गया है, इस हद तक आपको पकाना है। अब इसमें डालेंगे एक कप गरम दूध, पर दूध आपको बैचेस में डालना है और धीरे धीरे आपको डालना है। ये देखिए दूध और भी चाहिए तो आप और भी डाल सकते हैं, डिपेंड कि आपको कंसिस्टेंसी कैसी चाहिए सॉस की। तो मैंने सारा एक कप दूध ऐड कर लिया है, इसको बॉईल होने देते हैं। ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। अब इस वाइट सॉस को देते हैं एक देसी तड़का। तो गैस ऑफ कर लिया है मैंने। अब दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, इसमें डालेंगे गरम मसाला आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार ऐड कर ले, आधा चम्मच आप हल्दी ऐड करें, काला नमक थोड़ा सा और थोड़ा सा चाट मसाला और कसूरी मेथी ऐड करें और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। याद ये रखना है कि मैंने गैस ऑफ कर लिया है ताकि हमारा सॉस एकदम गाढ़ा ना हो जाए। अब ये देखिए हमारा जो तंदूरी सॉस है वो रेडी है, बट इसको एक स्मोकी फ्लेवर देते हैं फ्रेंड्स। तो एक छोटी सी कटोरी मैं बीच में रख लूँगी और जलता हुआ कोयला इसमें रखूँगी और इसके बाद इस पे डाल दूँगी थोड़ा सा देसी घी।
और फटाफट से लिड को कवर कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसको स्मोक होने देते हैं। चलिए तब तक हम palak rice बनाने के लिए एक मिक्सी जार ले लेते हैं और इसमें एक कप मैंने ब्लांच की हुई पालक ले ली है। थोड़ा सा मैं धनिया ले रही हूँ यहाँ, मुट्ठी भर आपको धनिया लेना है, थोड़ा सा पुदीना लेना है और इसमें दो हरी मिर्च हम ऐड कर लेंगे या आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप ऐड करें। बिना पानी के ही मैंने इसे पीसा है। देखिए बढ़िया सा हमारा जो ग्रीन पेस्ट है वो रेडी है। चलिए सॉस को चेक कर लेते हैं। वाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती वीडियो में, खुद ट्राई करें, आपको, आप अगर स्मोकी फ्लेवर के दीवाने हो ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। अब मैं इसमें डालूँगी जो सौटे की हुए Vegetables वो, और इसे मिक्स कर लेंगे। गैस को ऑन कर लेते हैं, अब इसे पकाएंगे। अगर आपको इस पॉइंट ऑफ टाइम पे लगे कि आपका सॉस काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है तो थोड़ा सा गर्म दूध आप ऐड कर सकते हैं। खूब सारा धनिया ऐड कर लिया है और ये देखिए सॉस की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट। चलिए दो मिनट के लिए बस इसे कवर करके पका लेते हैं ताकि Vegetables में भी सारा जो फ्लेवर है वो इन्फ्यूज़ हो जाए। And that's it, tandoori sauce ready है। चलिए बनाते हैं palak rice. तो इसके लिए एक चम्मच बटर और एक चम्मच ऑयल को गर्म कर लेंगे। इसमें एक चम्मच डालेंगे कटा हुआ लहसुन और इसे सौटे कर लेंगे। जब इसका कच्चापन निकल जाए, खुशबू आने लगे, तब आप एक प्याज को लंबा लंबा काट कर इसमें डाल दें और प्याज को कैरमलाइज होने तक पका ले। तो देखिए ये इस तरह से हो गया, जैसे हम बिरयानी में करते हैं ना, बस उसी तरह से। अब जो हमने ग्रीन पेस्ट बनाया था वो इसमें सारा का सारा ऐड कर लेंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। ये देखिए बढ़िया सा ग्रीन कलर, हमने कोई यहाँ कलर नहीं ऐड किया है। अब इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। याद रखिए नमक हमने चावल बॉईल में भी डाला होगा। थोड़ा सा शुगर डालेंगे इसका ग्रीन कलर रिटेन करने के लिए और चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसे पकाएंगे हल्का ड्राई होने तक। ये देखिए इस कंसिस्टेंसी तक आपको इसको पकाना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना। अब यहाँ मैंने चावल को ऑलरेडी बॉईल करके ठंडा कर लिया है। ये देखिए चावल उस हद तक पकने चाहिए कि एक दाना बस कच्चा होना चाहिए। और ऐसे खिले खिले चावल को बनाने के लिए मैंने कई सारी टिप्स आपसे शेयर करी है, आप ज़रूर चेकआउट करें मेरे टिप्स वाले वीडियो। अब चावल इसमें तीन कप के आसपास मैंने ऐड कर लिया है और चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं। हल्के हल्के से मिक्स करिएगा, चावल का दाना टूटना नहीं चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। ये देखिए अब चलिए सारा चीज़ आपस में मिल जाए, इन्फ्यूज़ हो जाए, उसके लिए बस दो मिनट हम इसे कवर करके पकाएंगे ताकि चावल का जो एक दाना कच्चा था ना वो भी पक जाए। तो ये हो चुका है फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया हमारे जो palak rice बन चुके हैं। लास्ट में आप इसमें डालें लेमन जूस दो चम्मच के करीब और फ्रेश धनिया आप चाहें तो अभी डाल सकते हैं या सर्व करने के टाइम पे इसे डाल सकते हैं। तो palak rice रेडी है, लेट्स सर्व इट. गर्मा गर्म इस रेसिपी को सर्व करें। पार्टीज ओकेशन के लिए तो परफेक्ट रेसिपी है। सब आपसे डेफिनेटली पूछेंगे कौन से रेस्टोरेंट से रेसिपी मंगवाई है। ऊपर से आप चीज़, धनिया और चिली फ्लेक्स से गार्निश करें और गर्मा गर्म इसे एंजॉय करेंगे।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इजी तो है ही, साथ ही में सुपर डिलीशियस ये रेसिपी है। ऊपर से जो स्मोकी फ्लेवर हमने दिया है वो तो कमाल कर देता है इस रेसिपी में। ज़रूर ट्राई करें और आपके फीडबैक दे। आ हा हा हा, इतनी टेस्टी रेसिपी मैं बता नहीं सकती। जल्दी जल्दी बनाइए और आपके फीडबैक दे और गर्मा गर्म ही इसे एंजॉय करें। Like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.